हलो एविवान वेलकम बैक तू दे चैनल आज की वीडियो जो है वो आप ही लोगों की कॉमेंट्स में से मैंने निकाली है मुझे बहुत अच्छा रखता है आप लोगों की जितनी भी कुरीज है वो सब सॉल्फ करना और क्योंकि मैं कॉमेंट्स कल पढ़ रही थी और कॉमेंट्स में किसी ने लिखा था कि पास्पोर्ट होना जरूरी है कि नहीं तो आज मैं उसी के लिए आंसर करने यहां पे आई हूँ कि cabin crew बनने के लिए आपके पास passport होना जरूरी है या नहीं तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहली बात तो मैं आपको यह बताऊंगी अगर आप cabin crew बनना चाह रहे हैं इर्रिस्पेक्टिव आप domestic airlines में जाना चाह रहे हैं या international airlines में जाना चाह रहे हैं आपके पास passport होना बहुत जरूरी है अगर आपको एक air justice बनना है तो आपके पास passport होना mandatory document है लेकिन अगर आपने अप्लाइ कर दिया है किसी airlines के लिए या फिर आप किसी जॉब के लिए अप्लाइ करना चाह रहे हैं लेकिन अभी आपका passport नहीं आया है तो आप शॉडली apply कर सकते हैं ऐसा कोई rule नहीं है कि आपके पास passport नहीं है तो आप interview देने नहीं जा सकते हो आप apply करो आप interview देने जाओ लेकिन जिस दिन आपका interview हो उस दिन आप अपने interviewer को documentation के time जब आपका documents ले रहा हो उस time पे आप उ आप उसको बोल सकते हो कि मुझे एक महीना लगेगा मेरा passport आने में या फिर मुझे 25 डेज लगे मेरा passport आने में जैसे ही मेरा passport आएगा मैं सबसे पहले आपको अपना passport सब्मिट कर दूँगा इस वक्त मेरे पास मेरी passport की application number है अगर आपको मेरा application number चाहिए तो मैं आपको मेरा passport नहीं है तो आप अप्लाइ नहीं कर सकते हूँ जौन के लिए आपको जब भी कर दो अराम से एप्लाय कर सकते हो किसी जौब के लिए और आपे एक क्यावन प्रूब बन सकते हो इसलिए passport होना बहुत ज़रूरी है आप अपूर्ट के लिए आप टूब प्लाय कृए कियोंकि जिन जिन का सपना ना बहुत ज़रूरी है आक कि आ सब को ढूरा और हम उस्लिफ पर प्टाफटALK आपट कर दो पर्षिंटेश को व्म कि आप लोग अभी से अप्लाए कर दो अपने पासपोर्ट के लिए थांक्यू सो मच फॉचिंग वीडियो और कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मैं पढ़के उसका अंसर जरूर दूंगी थांक्यू सो मच फॉचिंग वीडियो प्लीच वीडियो लाओ क्या वीडियो तुचिंग वीडियो थे अप्लीच वीडियो